सच्चाई का Ration Task जो Bigg Boss ने बनाया है घर के अंदर, जिस तरीके से घर वाले परफॉर्म करेंगे, क्या ये सच्चाई का Ration Task आप लोगों को मज़ेदार लगा? प्रोमो देख के मुझे ज़रूर बताइए। मुझे जो है 50 मज़ेदार लगा, 50 जो है मज़ेदार नहीं लगा। मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों की सोच से ज़्यादा कहीं ज़्यादा जो है सोच सकते हैं Makers और, और भी ज़्यादा एंटरटेनिंग जो है बना सकते हैं हर एक चीज़ को। चलिए ये चीज़ जो है कुछ अलग सी लेके आए। अभी तो हमने प्रोमो ही देखा है और आप लोगों को पता है कि प्रोमो देख के जो है कल रात को कितना ज़्यादा बवाल हो गया था। अ, अविनाश मिश्रा को पहले तो ई-, अ, ईशा को बोलते रहे धोखेबाज धोखेबाज, फिर अविनाश को बोलते रहे धोखेबाज धोखेबाज, फिर उसके बाद अविनाश को ये भी बात बोली भाई मैंने कि भाई लोग एक तीर से दो निशाने मारते हैं, इसने एक तीर से दो दोस्तों को घायल कर दिया। तो ये भी चीज़ हुई। पर एपिसोड देख के जो है सब चीज़ें क्लियर हो गई और सब दिल दिमाग में जो फतूर भरा पड़ा था वो शांत हो गया और हर कोई ये बोला यार ये क्या था, हम तो एम ही ओवर थिंक कर रहे थे। तो अब जो है Ration Task में जो क्वेश्चंस उठाए हैं ये सच्चाई का राशन है और ये चाहे तो झूठ भी तो बोल सकते हैं, पर घर वाले कितना ज़्यादा सच समझते हैं उसके ऊपर डिपेंड होगा ये राशन। ज़्यादा से ज़्यादा यस आया यानी कि सच्चाई अगर इसमें है, इस बात में ज़्यादा से ज़्यादा सच्चाई है जो वो बोल रहा है, तो राशन जो है वो इनको मिलेगा। एक बास्केट, इसके बदले ये, इसके बदले वो, उस तरीके से राशन मिलेगा। जैसे कि, अ, जो है विविन की रीढ़ की हड्डी है ही नहीं भाई, ईडन, रजत, दिग्विजय, चाहत, यामिनी, ये जो चक दे इंडिया का जो, अ, वो है ना रज्जो दलाल, अ, ये चक दे इंडिया की पूरी टीम को रख के बैठा है और वही इन-, चक दे इंडिया की पूरी टीम जो है ये सब चीज़ें बोलती हुई दिखाई दे रही है। और बाकी ईशा, बग्गा, अविनाश, अ, और भी जो करणवीर भी मैं भी शायद ऐसी ये बात नहीं बोल रहा, वो भी नो बोल रहा है क्योंकि उसकी रीढ़ की हड्डी है भाई। अगर ये सब चीज़ें क्यों बोलते हैं, जिस बंदे में ना कोई बात नहीं होती, जो बंदा Stand नहीं लेता, वो बंदे को बोलते हैं कि इसमें तो रीढ़ की हड्डी ही नहीं है। अब करणवीर के लिए उसने सीधा-सीधा Stand लिया और करणवीर ने क्या बोला कि भाई मैं एक ऐसा एक्टर हूं जो कि कम टाइम का हूं और मेरा, मैं, मेरे पास 20 साल नहीं है, मेरा फेस ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये भी एक पूरे घर के सामने Stand लेना बहुत बड़ी बात है और बड़ी बात है, और पहले भी Stand ले चुके हैं। ईशा के लिए भी उन्होंने Stand लिया कि भाई यामिनी ने अगर रोका, जो बंदा दूसरे नंबर पे आने वाला था वो तेरी वजह से तीसरे नंबर पे आया, वो भी Stand लेने वाली बात हुई। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, याद करने बैठेंगे बहुत सारी चीज़ें हैं, पर अपने ग्रजेस के कारण ये लोग जो है नो बोल रहे हैं। पर फिर भी बहुमत कि-, किसकी तरफ है? बहुमत है Vivian Dsena की तरफ। और चुम जो है सच में यार चुम भी प्यार करती है, पर बाहर क्या सोचेंगे लोग, इसीलिए जो है वो अपनी फीलिंग्स को दबाती है। और ये बात जो है इवन करणवीर भी मानते हैं और सब लोग भी मानते हैं, दिखाई देता है। और इवन एपिसोड के स्टार्टिंग में जो है दिखाई दिया, मतलब कि पता नहीं उन्होंने ब्लैंकेट के अंदर क्या किया, कुछ लोग कुछ और बोल रहे हैं, कुछ लोग कुछ और बोल रहे हैं, पर जो भी है, पर किया तो कुछ तो है भाई ब्लैंकेट के अंदर। आपको क्या लगता है क्या किया होगा? और उसके बाद अविनाश की भी फीलिंग के बारे में पूछ लिया, हाँ है पर थोड़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ज़्यादा है, हाँ है। तो यानी कि पूरे के पूरे घर ने जो है यस बोल दिया कि हाँ भाई अविनाश को फीलिंग है ईशा के ऊपर। और ईशा जब से अविनाश का ये बदला हुआ रूप देख रही है ना, थोड़ा रगड़ रूप, थोड़ा मतलब कि लड़कियों का ऐसे ऐसे लड़का लोग जो है ना अच्छे लगते हैं, थोड़े मतलब कि अपनी चीज़ें चलाना, थोड़ा कंट्रोल करना, लड़कियों को मज़ा आता है ऐसे लड़का लोगों को देख के। और मैं भी शायद ईशा भी ऐसे किसी को ढूंढ रही होगी या उसके अंदर ये फीलिंग जो है दबी पड़ी होगी, पर अपना अपना मतलब कि अपने नेचर का फ्लेवर जब अविनाश ने दिखाया तब ईशा के भी तरफ से थोड़ा बहुत झुकाव और भी ज़्यादा हो चुका है अविनाश की तरफ से। तो ईशा ने भी बोला है तो भाई बोल दे, अभी है तो भाई बोल दो, तो फिर बोल ही दिया है और सब लोग जो है वो मानते ही हैं। तो चलो भाई इस सीज़न में एटलीस्ट दो कपल तो मिले प्यार करने वाले, अविनाश, ईशा और करणवीर और चुम। और करणवीर और चुम के साइड कौन है? हाथ हटाओ, हाथ हटाओ नहीं, हाथ उठाओ। और कौन है ईशा और अविनाश की तरफ? वो ये वाला हाथ हटा उठाओ। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।